स्टार प्लस के यूट्यूब पेज पर आने के लिए आप सब का धन्यवाद अपने फेवेट चोज देखने के लिए सब्सक्राइब करें स्टार प्लस के यूट्यूब पेज को एड़ फिट दे बेल आइकन इतना तो पता है मने, कि तुम मेंसे कोई एक जूट बोल रहा है बेदमी, तू तो भूसे की धेर मेंसे भी सुई ढूड़ का निकाले हैं ना? तो ढूड़ ढूड़! ढूड़ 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 उस इंसान ने, जो इस नुकसान का जिम्मेदार है जाए फिर वो थारा सुस्रोजी हो, ननन्ध हो, तेवरानी हो, या फिर तो खुद क्यों ना? इस घर में एक एक पीसे का कर्चा मारे सूरज के उसी दुकान से आवे दिन रात मारा छोड़ा बट्टी के आगे अपना पसीना बहावे जिस किसी ने भी, जिस किसी ने भी ये कांट किया है उसने मारे चोरे के दिल पर चोड़ पहुचाने के साथ साथ मारे घर परिवार के पेट में लात मारी है इतनी बड़ी गल्ती को मैं ऐसे ही न छोड़गी छोरा, जब रात में मंदिर में ठाकुर्ची ने सुला रही थी तब तु दुकान में मंगल करकर सटर बंद कर रहा था सटर तो तु अच्छे से ही बंद किया होगा ना कहीं थारे से कोई गल्ती तो ना होगी न छोरा भाबो, भाब सूरज जी से गल्ती हो ही नहीं सकती ये सूरज जी का रोज का काम है बलकि इसका सीधा-सीधा मतलब यही है कि कल रहात को कोई शटर दुबारा खोलने के लिए आये था और वापिस आते वक्त उसमें शटर ठीक से बंद नहीं किया वो कौन हो सके है उसकी इसी हरकत से मारे छोर्या को हजारा को नुक्सान हो गया रहे कौन है वो ऐसी दुस्मनी निकाल रहे हो मारे से हमारा राम जी रात पतो कौन किस ने खुली अब वो इतनी मैनस से भाईया ने इतना बड़ा ओडर लिया था इतनी मैनस इतनी तयारी की सब अनास पीठ हो गया उसका कुछ हजारों की बात नहीं बादू कम से कम एक लाग का नुसान हो है नहीं चोगे उसे उसे सजा मिल ली जाए पुलिस मेरा पड़ लिखवाते होगे नहीं चोगे आपो अभर ड़ी चाबी तो रोज अठे ही रहे आपो इसकी बाहरवाले का काम नहीं है अब कि घर के ही किसी सदर से कि लापारवाही कादती जा है आपको यादी भाबो, सुभज जब सुरज जी अपनी दुकान की चावी ढूंड रहे थे तो वो रोज वाली जगा पर नहीं थी चतुली ने कहीं और सल आके दी थी जिठानी जी वो सके है आपका अंदाजक गलत हो यह किसी बाहरवाले कहीं काम हो वेपला ऐसा कौन है जो इतना बड़ा नुकसान करेगा ना परभादी हूई है वो भी चरण ठीक से ड़न करने की लापरवाही की वजासे बाहरवाला होता तो उसे शतर ठीक से बंद करने की जरूरत क्या थी यह जो कोई भी है, घर का ही है संदर जी, देखिए जो हुआ जैसे हुआ, वो चीज के उपर बात करने का समय नहीं है हमारे पास संदर जी, आपो, मैं किसी भी हालत में यह आडर नहीं छोड़ सकता मेरे पास, तिन कंटी और है, मैं काम पता हूँ, मैं बजार जाता हूँ और सामान लेकिया आता हूँ, मिठाई यह फिर से मिन होगा चल चुटो मेरे साथ सुला जी, जाते वक्त पैस कंट्रोल वालों को फोन कर दीजेगा जी हो की वज़ा से तुकान का सारा सामान हठाकर दवा चुटपानी पड़ेगी चुट यह भी ठाको जी यह सब के हो गयो भाबो कर जले मेरे और अभे रव की प्यार की आखरी दिशन एक दिन मा की तरह वकील बनेंगी मैडन जी, सिगनल पर फोन पर बाग करना गहर कानूनी है सॉरी सर्, कॉल रिसीव नहीं कटी कर रहे थी वैसे आपने हिलमेट नहीं पैना कल के दिन तू वकील वनेगी तो कोर्प में जाके ऐसी दलील करेगी हाँ, सची तो बोला मैंने इसमें क्या गलत कहा ए भगवान यह ऐसी ही पोली है कभी-कभी सोचती हो आके जाकर अभीरा अपनी रिष्टों को कैसे निपाएगी यह रिष्टा क्या कहलाता है? नई शुर्वात चे नवंबर से रात साथ नौग जे स्टा प्लस और डिस्नी प्लस होट स्टार पर तुम लोगों में से जो भी रात ने दुकान पर कया है ना? चुप चाप अपनी गलती मन का सामने आ जाए कोई न बोलेगा ना बोलो और जे मत समझना के मैं चुप बैट जाओगी जिसके भी हाथ से वो है ना? वो भले ही गित्ते ही राम पचले मैं उसे खुच करी रहोंगी कौन है जिसकी ला परवाई के बज़े से मारे जोरे की दुकान में एक लाख रुपए को नुकसानो कोई भी सामान काम का नारा कौन है वो? जे ना भुले कोई कि इस घर में सुई से लेकर कुर्ता तक सुरज की उसी दुकान की कमाई से आग अब भी अगर थोड़ी सी सरम बाकी है तो सामने आ जाया और अपनी गल्ती मान ले अगर मैं भाबो को आगे जा की सच बोल गई तो भाबो तो तब तक मारे मात है थौलिया मारती रहेंगी जब तक एक लाख निकाल कर जेट जी के हाथ में धरवाना देंगी घर के खर्चे में भी एक हजार के लिए भी बोल दिया था तो एक लाख क्या छोड़ींगी? नहीं, नहीं, मैं तो कूँगी, यह बनी रहूंगी भाबो इतनी गुस्से में है, अब भाबो को कैसे बताओ कि दुकान पर मैं ही गई थी और यह सब जो कुछ भी हुआ है कि मेरी वज़े से हुआ है भाबो तो चीर कर अंदर मसाली भर कर छट पर सुखा के आएंगी मुझे भाबो तो पहली से ही नाराज है मच से अगर मैंने भाबो को अपने दुकान पर जाने की बात बता दी तो तो उस तो मुझ से पर्मेनेंटली नफरत करने लगी कि मुईत में मुझ से दूर चला जाएगा नहीं मुझे चुपी रहना चाहिए सुनो जी कल आप पान काडपा धूंड़ रहे थे ना कि अगे पान काडपा धूंते धूंते दुकान पर तो न चले कहते कैसी बात के गई सकतो जब मैं दुकान पर गया तो निस है आता सूरज मिठाया बना रहा था और तब हम में अपना पान-काडपा लिया है अजे, रात में में दुकान में जाके के करूँगा? क्यों भी? हारी चटोरी जीप तो तने खीच करना ले गए ना दुकान तक रवाई, गल्ती हुई है ना, तो मान ले ने, मैं कहां गए? मैंने तु कुछ ना किया भाबो, काना के होने के बाद तो जैसे मैंने मेठा ही छोड़ दिया हो और हाँ बाइसा राज, थे तो चक्कर लगाता लगाता तु कान पर नहीं पहुच गया ने भाबो, मुझको तो दिन में भी कुछ काम नहीं पड़ता तो फिर मैं रात में क्यो जाओंगी? और वैसे भी, कल तो मैं बहुत जल्दी सो गई थी हाँ, मुझे बहुत जूर से नींद भी आ रही थी और सर भी बहुत दुख रहा था बिक्रम वही तो तो नाग्याता पर्चातुरी तो नहीं भाबो मैं नहीं गई थी कोई तो गया होगा ना पर वो है कुछ एक बार मुने पता चल जाए ना कि वो कुछ भाबो आपने सबसे पूछ लिया मगर आपने जिठानी जी से एक बार ना पूछा कि कहें वो तो दुकान में न गई थी मैं तो कहूँ पूरे घर में एक ही लापरवा है वो हमारी जिठानी जी याद को नहीं भाबो मुद्भेय की सगाई में कैसे सारा काम काज छोड़के पानी फेला के तो सो गई थी तो हो सके है पीन नहीं नहीं भाबो इतना तो पता है मने कि तुम में से कोई एक जूट बोल रहा है पीनमी तू तो भूसे की ठेर में से भी सुई धूड़कर निकाले है ना तो धूड़ निकाल धूड़ निकाल उस इंसान ने जो इस नुकसान का जिम्मेदार है जाए फिर वो थारा सुसरोजी हो ननन्ध हो देवरानी हो या फिर तो खुद क्यों ना इस घर में एक एक पीसे का कर्चा मारे सूरज के उसी दुकान से आवे दिन रात मारा छोड़ा बटनी के आगे अपना पसीना बहावे जिस किसी ने भी जिस किसी ने भी ये कांट किया है उसने मारे छोड़े के दिल पर चोड़ पहुचाने के साथ-साथ मारे घर परिबार के पेट में लात मारी है इतनी बड़ी गल्ती को मैं ऐसे ही न छोड़गी पर भाबो वो जो तू तो बड़ी थानेदार नी बनती पी रहना बड़े बड़े मामले सुलजाए तुने चमतकारी सिवलिंग के पीछे सचके है आतंवादी ने पकड़ा है मरे आज आज थानि पती की दुकान की बरबादी करने माला उस घर के वेदी को तन्ये मरे सामने लाकर खड़ा करना होगा ठीक है भाबो मैं कोशिश करोगी कोशिस नहीं बीदनी मारे को पूरा विजवास चाहिए एक साम होल के सच के बारे में बात में बात करों के भाबो से अभी सही समी नहीं है ठीक है भाबो मैं आपसे वादा करती हूँ कि उस इंसान को जल्द से जल्द आपके साम दिला खड़ा करो अब संध्या भाबी साथ संध्या भाबी साथ वह दवायची रखने वारे आए आपको बुला रहे हाँ वो मैं आते हैं हो दिया और बाती हम आपके मनोरंजन पर अब नहीं लगीगा कोई ब्रेग स्टापलस के बहतरीन शोज देखने के लिए लाइक शेर और सबस्क्राइब करें स्टापलस यूटूब पेज को